एक फर्शियल लाइफ इंशोरेंस प्लैन है जो बीमा धारक की मृत्यू को कवर प्रदान करता है। एरटल पेमेंट्स बैंक के रीटेलर अब इस इंशोरेंस स्कीम को एरटल पेमेंट बैंक सेविंग अकाउंट धारक ग्रहक को बेच सकते हैं। आए इस प्रोसेस को विस्तार से जानते हैं। मित्रा आप के बैंक सेक्शन में लॉग इन करें। प्रदान मंत्री जीवन जोती बीमा योजना विकल्प पर टैप करें। ग्रहक से एरटल पेमेंट्स बैंक अकाउंट से लिंक मोबाइल नमबर पूछें। और यहां दर्च करें। और ग्रहक से डेकलेरेशन को पढ़ने तथर टिक बॉक्स में निशान लगाने को कहें। अब गो पर टैप करें। ग्रहक को उनके रेजिस्टर मोबाइल नमबर पर एक वेरिफिकेशन कोड प्राप्थ होगा। ग्रहक से वेरिफिकेशन कोड पूछें और इसे यहां दर्च करें। इसके बाद वेरिफाइप पर टैप करें। इससे एरटल पेमिंट्स बैंक सिस्टम की स्क्रीन पर आपके ग्रहक की जानकारी अपने आप दिखाए देगी। अब अपने ग्रहक के अकाउंट में नॉमिनी का विवरण परें। अगर नॉमिनी नावालिक है, तो अभिभावक का विवरण भी दर्च करें। नॉमिनी का विवरण बढ़ने के बाद, रीटेलर के लिए यह ज़रूरी है कि वह ग्रहक से डेक्लिरेशन, नियम वशर्तें और अनॉसी पढ़ने को कहें, और चेक बॉक्स में निशान लगाने को कहें। अपने ग्रहक को बताएं कि उनसे अगले साल इस इंशोरंस के रिन्यूवल के लिए 330 रुपे आटो डेबिट करने की सहमती ली जा रही है। स्कैनिंग और वेरिफिकेशन के लिए ग्रहक से बायोमेट्रिक डिवाइस पर फिंगर स्कैन करने को कहें। सफल वेरिफिकेशन के बाद अपना MPIN दर्ज करें और PMJJBY हितू ग्रहक का नामांकन कम्प्लीट करने के लिए डन पर टैप करें। अब आपको स्क्रीन पर ट्रांजाक्शन होने का कन्फरमेशन मेसेज प्राप्थ होगा। इसके बाद पॉलिसी कन्फरम हो जाएगी। इसका मतलब यह है कि ग्रहक को पॉलिसी जारी कर दी जाएगी। और ग्रहक को SMS के माध्यम से पॉलिसी के लिंक के साथ एक कन्फरमेशन मेसेज भी प्राप्थ होगा। ग्रहक उस लिंक पर क्लिक करके पॉलिसी विवरंट देख सकता है। आईए, एरटल पेमेंट्स बैंक के सेविंग अकाउंट ग्रहकों को PMJJ BY बीमा योजना बेचते समय ध्यान रखने वाली कुछ खास बातों पर चर्चा करते हैं। आईद पॉलिसी खोचे। ग्रहक को पॉलिसी SMS भीजने के लिए सेंट पॉलिसी SMS बटन पर टैप करें। PMJJ BY मुखे रूप से एक टर्म बीमा पॉलिसी है, जो केवल मृत्यू को कवर करती है। इस पॉलिसी के लिए उम्र सीमा 18 वर्ष से लेकर 50 वर्ष तक है। पॉलिसी की कीमत 330 रुपे है। याग रखें, ग्रहक से कभी भी वास्तविक कीमत से ज्यादा ना ले। ग्रहक को बताएं कि किसी भी परिस्थितियों में इस स्कीम के तहट रिस्क कवरिज की राशी 2 लाख रुपे है। यह राशी पॉलिसी धारक की मृत्यू पर दे होगी। पॉलिसी लेने की तारीक से 45 दिनों के अंदर हुई तुर्खटना वश मृत्यू ही पॉलिसी में कवर है। प्राकृतिक मृत्यू के लिए पॉलिसी 45 दिनों के बाद वैद होगी। आईए अब कवर पीरियट के बारे में जानते हैं पॉलिसी समाप्ति तिथी 31 मई है पॉलिसी को साल के चाहे किसी महीने में खरी दी गई हो उधारन के लिए यदि आपने यह पॉलिसी जुलाई 2018 में खरी दी तो यह 31 मई 2019 को समाप्त हो जाएगी इस उधारन में पॉलिसी अबधी केवल 10 महीने की होगी बीमा खरीटते समय अगले साल के लिए आटो डेबिट की सहमती दी जानी चाहेगे कोई बैंक अकाउंट धारग यह पॉलिसी ले सकता है लेकिन आपकी दुकान से केवल एरटल पेमिंस बैंक सेविंग अकाउंट धारग ग्राप ही इसे खरीड सकते हैं अधिक जानकारी के लिए आप टोल फ्री नमबर 12144 पर कॉल कर सकते हैं या सेल्स टीम से संपर्क कर सकते हैं यदि PMJJBY योजना के संबंध में आपको कोई सहायता चाहिए तो आप भारती आक्सालाइब के टोल फ्री नमबर 180101024444 पर कॉल कर सकते हैं एरटल पेमिंस बैंक के साथ PMJJBY की प्रक्रिया पर ट्रेनिंग हो चुकी है अब समय है ट्रेनिंग पर आधारित सर्टिफिकेशन पूरा करने का सर्टिफिकेशन पूरा करने के लिए 80% अंग प्राप्त करना जरूरी है सर्टिफिकेशन शुरू करने के लिए यहाँ क्लिक करें झाल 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 झाल